शेयर में लगातार गिरावट होती जा रही है दोस्तों। शेयर गिरते गिरते देखिए कभी सत्रह रुपये पर गिर जाता है, कभी सत्तर रुपये पर भी चला जाता है। अभी देखिए मिडल लेवल पर यानी चालीस रुपये पर नजर आ रहा है। ये वन थाउजेंड का टारगेट कैसे अचीव करेगा दोस्तों, इसके डिटेल हम जानेंगे दोस्तों। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखेगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Shravan arya. चलो शुरू करते हैं दोस्तों। हमारे टेलीग्राम के इस चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, इसमें हम डेली बेसिस पर न्यूज़ लाते रहते हैं दोस्तों। ये आ, आ, बैंक के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। जैसे कि देखो IDFC First Bank यानी कि कैपिटल फर्स्ट और IDFC बैंक दोनों के मर्जर से यानी 2018 दिसंबर 18 दिसंबर 2018 को देखो ये हुआ और ये बाद में इन लोग IDFC First Bank का जन्म हुआ। दोस्तों ये कोई भी लॉन्ग जर्नी के लिए देखो जब जब हम जाते हैं तो हम गाड़ी में बैठने से पहले ड्राइवर के बारे में थोड़ा ज़्यादा इंक्वायरी कर लेंगे तो अच्छा है, क्योंकि वो ड्राइवर अगर अच्छा है, बराबर बराबर रास्ते पर आपको ले जाएगा तो ही आप जहाँ पर जाना चाहते हो पहुँच सकते हो। जैसे कि इसमें कोई शेयर खरीदने से पहले जैसे कि उनका ड्राइव उसका ड्राइवर यानी कि उसके जो सीएफओ और जो फाउंडर जो मेन है, जो बिजनेस को चलाने वाले हैं सीईओ, तो उसके बारे में अगर आप जान लें, जिसमें है मिस्टर वैद्यनाथन जी, जिनका अच्छा खासा ट्रैक रिकॉर्ड है, उन्होंने आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, फिर कैपिटल फर्स्ट, ये सबको अच्छे से लेवल पर देखो पहुंचाया है। तो ये भी एक इनका हमारा मानना है कि ये IDFC First Bank को भी अच्छे लेवल पर पहुंचाएंगे। और जैसे जैसे उन्होंने वादा करते जा रहे हैं, जैसे जैसे बोलते जा रहे हैं, वैसे वैसे पूरा भी करते जा रहे हैं। जैसे कि उनके पुराना जो जो उन्होंने कहे थे उनके बातों पर जो वैसे को नजर आ, जैसे बैंक के बारे में हम देखेंगे तो बैंक देखो ऑपरेट्स टोटल देखो 603 ब्रांचेस है और जैसे बढ़ते बढ़ते बढ़ता जा रहा है, seven five forty one ATMs है जो पूरा ऑल ओवर इंडिया में। और ये जैसे जो उन्होंने कहा था, ये कॉर्पोरेट लोन जो पहले देती थी कंपनी, ये सब इंफ्रास्ट्रक्चर लोन को चेंज करके देखो ये रिटेल में भी फोकस करती जा रही है। तो अच्छा खासा पॉजिटिव साइन जैसे जैसे बोल रहे हैं वैसा वैसा होता भी जा रहा है दोस्तों। पहले देखो वो कंपनी 706% बोरिंग कर रही थी, तो हाई यील्ड इंफ्रा बॉन्ड्स का था इनका। तो अभी ये आ, कासा के थ्रू अब इन्होंने देखो यहाँ पर 11% रेशियो, जो 11% जो 2019 का कासा रेशियो था वो बढ़कर देखो 48% हो गया, जो कि बहुत अच्छा पॉजिटिव साइन यहाँ पर नजर आ रहा है। और कॉस्ट ऑफ फंड जो कि सिक्स सिक्स पॉइंट एट परसेंट हो गया है देखो अभी ये जो डाउन होकर, तो ये बहुत अच्छा पॉजिटिव साइन नजर आ रहा है, जो कि 7% से अभी ये इन लोग सेविंग्स बैंक में देखो 7% इंटरेस्ट देते थे, जो अभी कम करके 6% कर दिया है। तो ये भी इसमें इनका जो कॉस्ट ऑफ फंड है वो भी कम हो जाएगा, जो आने वाले समय नजर आएगा वो भी अच्छा खासा पॉजिटिव साइन नजर आ रहा है दोस्तों। और ये भी इनका कोर डिपॉजिट है, यानी कि ये कासा और रिटेल टर्म डिपॉजिट के थ्रू ये जो लेते हैं वो वो देखो पहले 27% था एटीन टू थाउजेंड एटीन में, तो 20 में देखो 76% हो गया। तो इनसे अच्छा खासा देखो कम रेट पर इनको पैसा मिल जाएगा और वो सामने अच्छा खासा ब्याज पे देंगे तो उनको अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा। तो ये हर एक लेवल पे पॉजिटिव साइन नजर आ रहा है दोस्तों। और एसेट साइड भी हम देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे लोन बुक में मार्च रिटेल लोन का देखो पहले मार्च 2018 में 10 परसेंट ही था, जो कि उन्होंने कहा था कि रिटेल सेगमेंट को बढ़ाएँगे तो देखो 65 परसेंट अभी ये हो गया है मार्च दिसंबर 20 तक तो का देखेंगे तो ये भी अच्छा खासा देखो जो बोला वो किया उन्होंने हर एक लेवल पर। और कंपनी में इंफ्रास्ट्रक्चर लोन भी जो था मार्च 2018 में इतना था twenty six thousand eight thirty two crore था, जो कि कम होकर देखो eleven thousand six zero two crore तो ये रिस्की लोन थे। और रिटेल को भी उन्होंने यहाँ पर देखो चेंज सिक्सटी टू परसेंट तक रिटेल लोन बुक जो कि चेंज हो गया फ्रॉम सिक्सटी टू परसेंट से सॉरी सिक्सटी टू परसेंट से चेंज हो गए। रिस्की सेगमेंट जो था मार्च 2018 में, वो ट्वेंटी एट परसेंट आ गया। रिटेल में सिक्सटी मतलब sixty two percent risky segment थे, वो ट्वेंटी एट परसेंट उन्होंने कर दिया है। और उन्होंने सेफ़ लेस रिस्की सेगमेंट में भी कदम रखा, यानी कि थर्टी एट परसेंट से लेकर सेवेंटी टू परसेंट को बढ़ा दिया है। जैसे मॉर्गेज मॉर्गेज और कंज्यूमर जो कम रिस्की होते हैं, इसमें रिकवरी होने के अच्छे खासे चांसेस होते हैं, तो उसमें सेवेंटी टू परसेंट कर दिया, तो ये भी अच्छा खासा उन्होंने कदम उठाया है। सॉरी उसके बाद देखेंगे तो दोस्तों आगे बढ़ के देखें प्रॉफिटेबिलिटी में भी जैसे कि देखेंगे हमने जिसका नेट इंटरेस्ट मार्जिन भी उन्होंने इंप्रूव किया है 2.89 परसेंट से लेके 4.65 परसेंट कर दिया है। तो 2019 में 2.89 था, बढ़ाकर देखो 4.65 कर दिया। उनका टारगेट आगे का है जो फाइव से फाइव पॉइंट फाइव परसेंट भी है करने वाले ट्वेंटी फोर ट्वेंटी फाइव में ईयर में। Two thousand four twenty four two thousand twenty five में ये बढ़ा देंगे। और तो दो साल, दो क्वार्टर से कंटिन्यूसली देखो प्रॉफिट आ रहा है कंपनी का, जो हम देखेंगे अभी। और उनका ये भी आर ओ ए भी इनको 1.4 से 1.6 परसेंट है, ये इतना हो जाएगा two thousand four twenty four twenty five में। तो ये अच्छा खासा दोस्तों इनका ये जो प्लानिंग है और जो जो फ्यूचर ग्रोथ के बारे में देखो हर एक लेवल पे बताया है इसमें। और जैसे कि हम देखेंगे ये मिड मार्केट कैप देखो ये मिड मिड साइज़ की company twenty four thousand nine zero three crore है, करंट पर चालीस रुपये पर चल रहा है। एक साल में हाई सिक्सटी टू बनाया था और लो थर्टी सेवन के आसपास देखो ये thirty six thirty eight thirty seven thirty eight देखो ये मतलब उसके एकदम लो पर ही अवेलेबल है दोस्तों। और price to book value book value thirty के आसपास है, उसके आसपास ही ये थोड़ा नजर आया one point four price to book value है। और प्रमोटर्स होल्डिंग भी थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव है, हर एक लेवल पे ठीक है। दोस्तों ये देखो आर ओ सी ई और आर ओ ई कम है, लेकिन पहले तो ये माइनस में नजर आ रहा था, लेकिन इतना अच्छा खासा टर्न टर्न अराउंड हुआ है कि ये देखो ये पॉजिटिव में आया, धीरे धीरे ये भी बढ़ जाएगा और अचानक से देखो इसमें ग्रोथ नजर आएगा तो देखिए शेयर रॉकेट बने बन जाएगा। फेस वैल्यू दस रुपये का है उसका, ये यहाँ पर देखो पीई नजर नहीं आ रहा है क्योंकि यहाँ पर अर्निंग पर शेयर माइनस में हल्का सा नजर नजर आ रहा है, लेकिन जैसे ही इसमें प्रॉफिट और नजर आएगा तो देखिए रॉकेट कैसे बनता है दोस्तों। ये दोस्तों इसमें हम इसका <clears throat> क्वार्टरली Result पर एक बार नज़र मारते हैं। क्वार्टरली दिसंबर का देखो अभी Result अवेलेबल है, four one zero one crore था दिसंबर ट्वेंटी का, बढ़कर देखो four four two nine crore इतना अच्छा खासा जंप लिया है। और दिसंबर ट्वेंटी में देखो वन थर्टी करोड़ था नेट प्रॉफिट, बढ़कर देखो डबल से भी ज़्यादा हो गया है, टू एटी वन करोड़ हो गया। तो अच्छा खासा पॉजिटिव साइन इसमें दिख रहा है। और प्रॉफिट एंड लॉस में भी साल का देखेंगे तो हर साल देखो प्रॉफिट ने क्या जंप लिया है, हर साल हर साल ज़बरदस्त लिया है सेल्स रिवेन्यू का। और प्रॉफिट में भी देखें हर साल अच्छा खासा यहाँ पर दो साल से यहाँ पर लॉस था, लेकिन अभी आगे चलकर आने वाले समय में थोड़ा देखो दो पहला क्वार्टर में लॉस था, इसलिए यहाँ पर माइनस में जरा होने वाला है। लेकिन अभी ये मार्च ट्वेंटी टू का जो Result आएगा, जो उसका अप्रैल थर्टी का जो डेट है, उसमें देखिए ये शेयर कैसा रॉकेट बनता है दोस्तों। और <clears throat> देखिए इसका दोस्तों रिजर्व भी बढ़ता जा रहा है और इसका बोरोइंग बढ़ा है, ताकि बोरोइंग लेकर ही आगे अच्छे खासे रेट पर ये इंटरेस्ट में दे सके, ताकि ये बिजनेस बढ़े। और यहाँ पर Cash flow में देखो, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी में देखो पूरा का पूरा कैश यहाँ पर fourteen thousand sixty one crore का दिखाई दे रहा है दोस्तों, ये पॉजिटिव साइन है। और दोस्तों यहाँ पर शेयर holding pattern में भी हम देखेंगे तो यहाँ पर आप देखोगे प्रमोटर्स का है thirty six point four nine और यहाँ पर एफ I I का भी लगा हुआ है thirteen point four eight percent. और डी I I का देखेंगे तो नाइन पॉइंट फाइव एट, इसमें देखो आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल का भी लगा हुआ पैसा, बजाज एलायंस का भी देखो पैसा लगा हुआ है, ये सब इंश्योरेंस कंपनियों के पैसे लगे हुए हैं। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया का देखो वन फोर पॉइंट टू परसेंट लगा गया, पब्लिक ने thirty six point two four percent लगा के रखा है। तो अच्छा खासा देखो शेयर holding pattern नजर आ रहा है। दोस्तों इसके चार्ट में देखेंगे तो आपको डिटेल पता चलेगा। <clears throat> दोस्तों इसका एक साल का चार्ट देखेंगे तो एक साल पहले देखो ये चालीस रुपए के आसपास था, ये चालीस यहाँ पर देखो चालीस रुपए यहाँ पर गिरा हुआ था, और यहाँ पर अभी भी देखो चालीस नजर आ रहा है, यहाँ पर भी चालीस, अभी भी चालीस ही दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर इसका Result निकला था तो लॉस था, तो थोड़ा यहाँ पर गिर कर चालीस तक आया था, खराब Result आया तो उसके बाद वही रेट पर ये घूमता हुआ चालीस के आसपास ही नजर आ रहा है दोस्तों। यहाँ से आप देखोगे जो अगस्त 21 से लेके अभी तक देखो सेम रेट पर ये नजर आ रहा है, कोई ज्यादा इंप्रूवमेंट हुआ नहीं है इसके अंदर, क्योंकि ये अभी इसमें जो मार्च का जो Result आएगा उसके बाद हंड्रेड परसेंट ये बढ़ने का पूरा चांस नजर आ रहा है। देखो इसका पूरा चार्ट देखेंगे दोस्तों तो पूरा चार्ट देखो इस तरह से ही दिखाई दे रहा है कि ऊपर नीचे ऊपर नीचे, यहाँ पर गया था सत्तर क्रॉस करके अस्सी तक गया था, फिर ऊपर नीचे ऊपर नीचे ही चल रहा है। यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर सिक्सटी सिक्स सिक्सटी सेवन तक गया था, फिर इसमें लगातार गिरावट हो रही है। तो इसमें दोस्तों ये जो जैसे मैंने इसके पूरा देखा, जैसे इसका ट्रैक रिकॉर्ड हमने देखे वैद्यनाथन जी का और बाकी का जो इसमें इम्प्रूवमेंट आ रहा है और जो Result आगे के Result दो क्वार्टर के अच्छे आए हुए हैं, जैसे कि ये Result पर हम देखेंगे, पूरा क्वार्टरली Result में देखिए दो क्वार्टर के देखो प्रॉफिट आया है सितंबर ट्वेंटी वन में और दिसंबर ट्वेंटी वन में। तो आने वाले ये दिसंबर ट्वेंटी टू का प्रॉफिट अच्छा आएगा तो सीधा ये शेयर रॉकेट बन जाएगा। जो अपना सिक्सटी फाइव सेवेंटी का जो लेवल है वो एक बार पक्का वो तोड़ के आगे बढ़ जाएगा। और दोस्तों वन थाउज़ेंड का टारगेट जो हम बात कर रहे हैं, कम से कम वन थाउज़ेंड के टारगेट को पहुँचने के लिए इसको कम से कम हम आपको होल्ड करना पड़ेगा। चार पाँच साल तक आप होल्ड करोगे तो पाँच साल के ऊपर का इसमें टारगेट बना के रखो तो ऐसा नहीं कि ये ले लिया सीधा रॉकेट बन के हज़ार रुपये बना देगा। तो इसमें आपको थोड़ा होल्ड करना पड़ेगा और इसमें पक्का हंड्रेड परसेंट इसमें बढ़ने के पूरे चांसेस नजर आए दोस्तों इसमें। तो इसमें हमने देखो एजुकेशनल पर्पज़ के लिए वीडियो बनाए हैं, आपको कोई भी एक्शन लेना आप अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर को पूछ के अपना डिसीजन लीजिएगा। दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा इसे लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा और आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.